नमस्कार, स्वागत है आपका Verma coaching में। और आज हम लेकर हाजिर हैं class 8 का hindi पाठ, जो कि पाठ 13 है, हुंडरू का जलप्रपात। इसका हम question answer करते हैं। ये छोटा नागपुर का एक स्वर्ग, छोटा नागपुर के बारे में जो बताया गया है इसमें, उसको एक स्वर्ग का टुकड़ा कहा गया है। आइए इसमें हम देखते हैं, ये कहानी को आप अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद इसका question answer करेंगे। ये है हुंडरू का जलप्रपात। आइए इसका आगे बकवास न करते हुए इसका क्वेश्चन का आंसर करते हैं। कहा गया है कि छोटा नागपुर स्वर्ग का एक टुकड़ा है, कैसे, इसको दर्शाना है। आइए देखते हैं। उत्तर है, लेखक ने छोटा नागपुर जो वर्तमान में झारखंड है की तुलना स्वर्ग से करते हुए कहा है कि छोटा नागपुर स्वर्ग का एक टुकड़ा है। वास्तव में ईश्वर ने झारखंड को प्रकृति के रूप से अत्यंत सौंदर्यशाली एवं समृद्ध बनाया है। यहाँ के आदिवासी सदैव आनंद के वातावरण में निमग्न रहते हैं। नृत्य और मादक गीतों से यहाँ के पहाड़, जंगल और मैदान गूंजते रहते हैं। विविध पक्षियों के चहकने से वातावरण गुलजार है। यहाँ की जलवायु स्वस्थवर्धक है, जिसमें आदिवासी सदैव स्वस्थ रहते हैं। नदियों, नदियाँ अपने किनारों पर रहने वाले लोगों को अमृत बांटती है, है। झरने को म-, स्वच्छता और प्रतीक प्रदान करते हैं। खानों में कोयला और अभ्रक में तरह तरह की लकड़ियाँ, फल, फूल आदि झारखंड का कोष भर रहे हैं। समग्रतः छोटा नागपुर एक स्वर्ग का टुकड़ा है। इसी तरह से दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दूसरा कि हुंडरू जलप्रपात की विशेषता को लिखें। उत्तर है इसका, झारखंड की हुंडरू जलप्रपात अद्वितीय है। इसकी प्राकृतिक सुषमा निराली है। यह 243 फुट की ऊंचाई से नीचे गिरता है। उजला पानी ऐसा प्रतीत होता है कि पानी के चक्कर और भंवर में पिसकर पत्थर का सफ़ेद चूर्ण गिर रहा है। चारों ओर जंगल और पहाड़ के बीच में स्थित यह हुंडरू का जलप्रपात हुंडरू का जलप्रपात अपनी चपलता के चलते मशहूर है। हुंडरू का पानी कहीं सांप की तरह चक्कर काटता है तो कहीं हिरन की तरह छलांग भरता है और कहीं बाघ की तरह गरजता हुआ नीचे गिरता है। सारा पानी एक जगह सिमटकर जहाँ नीचे गिरता है उस जगह का रूप बहुत विशाल और भयंकर हो गया है। उस जगह हाथी भी जाए तो धारा के साथ चला जाए, इसका पता मिलना मुश्किल है। इसके बाद धीरे धीरे मंथर गति से इसका पानी नदी के रूप में है, जिसको देखने के लिए दिन रात दर्शनियों का तांता लगा रहता है। अगला क्वेश्चन है कि पाठ में एक दृश्य का वर्णन दो तरह से किया गया है। हुंडरू का पानी कहीं सांप की तरह चक्कर काटता है, कहीं हिरन की तरह हिरन की तरह छलांग भरता है और कहीं बाघ की तरह गरजता हुआ नीचे गिरता है। अगला है कि कहा गया है कि हुंडरू का पानी चक्कर काटकर छलांग भरता हुआ नीचे गिरता है। इनमें से कौन सा वर्णन आपको अच्छा लगता है और क्यों? तीसरा नंबर का जो क्वेश्चन में कहा गया है कि दो क्वेश्चन दोनों दो कहा गया है कि दोनों में से कौन सा आपको अच्छा लगता है। हुंडरू का पानी कहीं सांप की तरह चक्कर काटता है तो कहीं हिरन की तरह, ठीक है। और क नंबर ये है और ख नंबर में कहा गया है कि हुंडरू का पानी चक्कर काटकर छलांग भरता हुआ नीचे गिरता है। इनमें से कौन सा वर्णन आपको अच्छा लगता है? हमें ख नंबर का वर्णन अच्छा लगता है, इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि यहाँ हम देख सकते हैं कि यहाँ कहा गया है और आप जाके घूम भी सकते हैं, रांची में पड़ता है कि पहाड़ पर पानी अजीब लीला है जिसका मुकाबला ना रामलीला करे ना रासलीला। पहान पानी का इस प्रकार उछलना कूदना धूम मचाना और उसकी यह आवाज़ जैसे दस दस पाँच हाथी एक बार चिंघाड़ रहे हो, जैसे दस पाँच ट्रेन के इंजन एक साथ आवाज़ लगा रहे हो, जैसे एक साथ कई जह हवाई जहाज़ चक्कर काट रहे हो, यहाँ जैसे कई सहस्र नाग एवं नाग एक साथ फन फैलाकर फुफकार रहे हो। पहुँच या इस तरह से यहाँ पर इसका वर्णन किया गया है। आप तीन नंबर का लिख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक ख नंबर का, ठीक है। इसी तरह से आइए देखते हैं चार नंबर का।
चार नंबर में कहा गया है कि लेखक ने पाठ में किस किंवदंती की बात की है और यह क्या सलाह दी है। आइए इसका आंसर देखते हैं कि लेखक ने पाठ में कहा है कि किंवदंती के अनुसार इस हुंडरू से सात मील पर कुछ लोगों ने एक प्रांत देखा, प्रपात देखा है जो इससे कई गुना बड़ा है, पर वहाँ जाने का रास्ता इतना बीहड़, घनघोर और भयंकर है कि जंगल के उस भाग में पहुँच सकना दुश्वार है। लेकिन लेखक ने सलाह दी है कि अगर बात सही है तो जंगल विभाग को उसका ठीक से पता लगाकर वहाँ तक मार्ग का निर्माण कर देना चाहिए, जिससे वह प्रपात भी जनता के सामने आ सके। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि एक और पृथ्वी अपने कोष को उगल रही है तो वह कोयला बनकर लोगों के घरों में सोना ला रहा है। भाव स्पष्ट करें। तो इस पंक्ति में इस पंक्ति में के माध्यम से लेखक कहना चाहता है कि झारखंड की धरती खनिज संसाधनों से समृद्ध है। लोहा, बॉक्साइट, अभ्रक, तांबा, चूना पत्थर आदि से है। तो झारखंड का खजाना भर ही रहा है। साथ ही कोयले की यही इतनी प्रचुरता है कि उसके माध्यम से लोगों भी लोग भी सुखी संपन्न हो रहे हैं। एक लास्ट question answer पाँच हुआ पूरा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं अगले वीडियो में फिर से हाजिर रहता हूँ। धन्यवाद।